नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का pathfinder पर। In a major major humiliation for Pakistan, Pakistan के करीबी दोस्त Saudi Arabia के द्वारा Pakistan को चेतावनी दी गई है कि यदि आपने 48 मिलियन डॉलर की जो ड्यू पेमेंट है अगर उनको क्लियर नहीं किया तो Pakistan की तरफ जाने वाली जो हज की फ्लाइट्स हैं, मतलब कि जो लोग Saudi Arabia में हज का पिलग्रिमेज समाप्त करके वापस अपने घर की तरफ जाना चाहते हैं, तो हम लोग उन फ्लाइट्स को वापस नहीं जाने देंगे जब तक आप ये 48 मिलियन डॉलर का ड्यू पेमेंट क्लियर नहीं कर देंगे। आप लोग जानते होंगे दोस्तों, इस साल का जो हज का जो पिलग्रिमेज है वो खत्म हो चुका है। 1 जुलाई को ये वाला पिलग्रिमेज समाप्त हो चुका था। उसके बाद बहुत सारे जो पाकिस्तानी सिटीजन्स हैं जो कि इस, अ, पूरे के पूरे इवेंट को विटनेस करने, इसको विजिट करने गए थे Saudi Arabia, वो वापस अपने घर जाना चाहते हैं। लेकिन Saudi Arabia ने यहाँ पर ये कहा है, डायरेक्ट वार्निंग दी है टू दी Pakistan अथॉरिटीज कि जब तक पेमेंट्स को क्लियर नहीं किया जाएगा हम लोग जो है उन फ्लाइट्स को आपकी तरफ नहीं जाने दे सकते हैं। आप लोग यहाँ पे देख पाएंगे, आज से 2 दिन पहले खबर सामने आई थी, Pakistan economic crisis, Saudi Arabia threatens Pakistan to stop the Hajj flights if they do not clear due of 48 million dollars. यहां पर भी आप देख पाएंगे, clear dues, Saudi Arabia threatens to clip Pak State Airlines wings, warns of ban on the Hajj flights. बात करेंगे पूरी स्टोरी क्या है। ऑल्सो Pakistan की जो स्टेट एयरलाइन है, जिसको Pakistan International Airlines कहा जाता है, उसकी स्थिति को भी ब्रीफली समझने का प्रयास करने वाले हैं। चलिए शुरू करते हैं दोस्तों मेरे साथ। मेरा नाम है Anirudh. हमें फॉलो करने के लिए यहाँ पर दिए गए टेलीग्राम चैनल के माध्यम से आप लोग ऐसा कर सकते हैं। ऑल्सो दोस्तों बताना चाहूंगा कि अगेन इस आने वाले रविवार के दिन हम लोग आपके लिए समुद्र मंथन को फिर से एक बार लेकर आए हैं, जिसमें कि हम लोग आपके लिए 50 एमसीक्यूज लेकर आए हैं और ये एक घंटे में आपको इन एमसीक्यूज को अटेम्प्ट करना है। मॉर्निंग 10:30 पे ये टेस्ट होगा, एनरोल जरूर कीजिए, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है। जो टॉप रैंकर्स होंगे उनको pathfinder की टीम की तरफ से काफी अच्छे Amazon गिफ्ट वाउचर्स भी अवेलेबल करवाए जाएंगे। इसके अलावा दोस्तों एक नया बैच आप सभी विद्यार्थियों के लिए लाया जा रहा है, that is the UDAAN batch, जिसको कि हम लोग शुरू करने वाले हैं फ्रॉम the seventeenth of July, यानी कि आज से 12-13 दिन के बाद इस बैच को शुरू किया जाएगा, जिसमें कि अगेन हम लोग आपको 900 से भी अधिक घंटे की प्रीलिम्स और मेंस की क्लासेस, मेंस और प्रीलिम्स की टेस्ट सीरीज, साथ में आंसर राइटिंग और नोट्स मेकिंग की क्लासेस भी हम लोग लेने वाले हैं। एंड ऑब्वियसली इस बैच में भी आपके लिए मैं भी बहुत सारी क्लासेस आपके लिए लूंगा, जिसमें कि ज्योग्राफी और साइंस एंड टेक के सेशंस को इसके अंदर इंक्लूड किया जाएगा। तो अगर आप भी इन्हीं सब टॉपर्स की तरह जो ऑलरेडी Unacademy के थ्रू होकर गुजरे हैं, अगर आप भी चाहते हैं कि आपका भी नाम फाइनल लिस्ट में आए, तो आप लोग भी इस बैच में आकर के एनरोलमेंट ले सकते हैं। इसमें दोस्तों हम लोग आपके लिए एक UDAAN और ज्योग्राफी ऑप्शनल का कॉम्बो भी लेकर आ रहे हैं, जो कि 1 अगस्त से शुरू होने वाला है ज्योग्राफी ऑप्शनल, और एक कॉम्बो का जो प्राइस है that is only and only 15,000 rupees. इसमें भी ध्यान रखिए, एनरोल करते time you have to use the coupon code ANIUPSC. कोई भी आपको कोर्स परचेज करना है आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिलेगा अगर आप लोग मेरा कोड ANIUPSC इस्तेमाल करते हैं। इन सभी चीजों के लिंक्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए हैं।
All right, so very briefly अगर हम लोग हज की बात कर लें दोस्तों, ये एक इस्लामिक पिलग्रिमेज है जो कि Saudi Arabia में स्थित मक्का में यहाँ पे लोग बेसिकली जाते हैं, हर साल हमें देखने को मिलता है और मक्का को मुस्लिम्स के लिए सबसे ज्यादा होलीएस्ट सिटी भी माना जाता है। हज एक तरीके से एक मैंडेटरी रिलीजियस ड्यूटी मानी जाती है मुस्लिम्स के लिए, जो कि कहा जाता है कि हर मुस्लिम को कम से कम एटलीस्ट वंस अपने लाइफ टाइम में ऑल एडल्ट मुस्लिम्स जो कि फिजिकली और फाइनेंशियली कैपेबल हैं, उनको ये वाली यात्रा जो है वो एक बार डेफिनेटली करनी चाहिए। उनको Saudi Arabia में ये मक्का जरूर एक बार जाना चाहिए। नाउ हुआ क्या है कि इस बार का जो हज का पिलग्रिमेज है वो समाप्त हो चुका है और इसमें दुनिया भर से बहुत अलग-अलग देशों से यहाँ पे लोग आते हैं, including from the country of Pakistan, जो कि Saudi Arabia के इस देश को विजिट करते हैं। लेकिन अब जब ये पिलग्रिमेज खत्म होने वाला होता है तो ऑब्वियसली वो जितने भी पिलग्रिमेज करने जो पिलग्रिम्स आए हैं, जो यहाँ पे यात्री आए हैं, वो वापस भी अब जाने का प्रयास करेंगे। लेकिन उस केस में Saudi Arabia के द्वारा Pakistan को चेतावनी दी गई है that you have to pay up 48 million dollars. अगर आप लोग ऐसा पेमेंट नहीं करेंगे तो उस केस में हम लोग जो हैं आपके जो हज पिलग्रिमेज हैं, जो कि ऑलमोस्ट 50,000 के आसपास हज पिलग्रिम्स हैं जो कि आए हुए हैं फ्रॉम Pakistan, उनका repatriation will not commence until the payments are made. ये वाली वार्निंग है जो कि Saudi Arabia का जो general authority of civil aviation है, ऑल्सो कॉल्ड एज GACA, उसके द्वारा Pakistan International Airline को दी गई है। ये जो पूरा का पूरा स्टेटमेंट है, ये जो रेवलेशंस है, ये Pakistan के फाइनेंस मिनिस्टर मिस्टर इशक दार के द्वारा इसको सामने लाया गया था during the economic coordination committee meeting, जिसको कि पिछले ही हफ्ते कंडक्ट किया गया था। इनफैक्ट यहां पर यह भी कहा जा रहा है कि Pakistan का जो स्टेट एयरलाइंस है उसकी इकोनॉमिक हालत इतनी ज्यादा खस्ता है that it may even close down, because जो इकोनॉमिक कोऑर्डिनेशन कमेटी है it has failed to release 22 billion Pakistani rupees, क्योंकि इतना पैसा उनके पास फिलहाल है नहीं कि वो इतना पैसा इस सिंगल एयरलाइंस को रिवाइव करने के लिए दे सकें। तो कहा जा रहा है कि शायद ये वाली एयरलाइंस जो है ये आगे जाकर के बंद भी हो सकती है। दोस्तों, this is not the first time कि Pakistan की जो इंटरनेशनल एयरलाइंस है उसको इस तरीके की ह्यूमिलिएशन फेस करनी पड़ी हो। इसके पहले भी आज से लगभग डेढ़ महीना पहले की बात है, मई, इनफैक्ट एक ही महीना पहले की बात है, मई थर्टीएथ 2023 की ये खबर है, मलेशिया के द्वारा भी सेम चीज करी गई थी। Pakistan International Airlines का जो बोइंग का प्लेन था उसको सीज कर लिया गया था। The aircraft was impounded because एक मलेशियन कोर्ट के द्वारा एक ऐसा ऑर्डर इशू किया गया था कि Pakistan International Airlines का वो वाला जो एयरक्राफ्ट है उसको मलेशिया में ही रखा जाएगा। इसलिए रखा गया था because Pakistan ने बेसिकली वहां पर एक कोई कंपनी थी पीआईए एक कंपनी को कुछ पैसा ओ करता था तो उस कंपनी ने कहा था जब तक आप वो पैसा वापस नहीं करेंगे हम लोग आपके ये वाले एयरक्राफ्ट को रिलीज नहीं कर सकते हैं। ऑलमोस्ट फोर मिलियन डॉलर के आसपास का पैसा था जिसको कि उन्होंने यहाँ पे रिलीज करना था, लेकिन उन्होंने रिलीज इसको नहीं किया था। सेम इशू Pakistan अगेन अपने पीआईए के लिए यूएसए में भी फेस कर रहा है और वहां पर भी एक कंपनी है विल्स लीजिंग के नाम से, जिसमें कि उन्होंने कहा है कि बहुत सारे ऐसे एयरक्राफ्ट इंजन्स हैं जो कि Pakistan के द्वारा हमसे लीज करे गए हैं, लेकिन उसका पेमेंट हमें टाइमली नहीं मिलता है। उस केस में तो Pakistan ऑलरेडी झुक चुका है। ये वाली खबर अगेन आज से पंद्रह दिन पहले की है, दो हफ्ते पहले की है, और उसमें पीआईए ने तो ये कहा है कि हम लोग आपसे जो हमने इंजन्स लिए हैं उनको वापस ही कर देंगे, बिकॉज हम लोग फिलहाल पेमेंट्स तो आपको नहीं कर सकते हैं। This is not just it. अगर आप लोग पीआईए की इकोनॉमिक स्टेट को देखेंगे तो इनकी इकोनॉमिक स्टेट काफी लंबे टाइम से खराब चल रही है, काफी लंबे अरसे से इनके जो आर्थिक हालात हैं वो खस्ता ही चल रहे हैं। 2020 में the airline reported a loss of almost 250 million dollars और इसमें बहुत सारे फैक्टर्स हैं। एक तो कुछ इकोनॉमिक फैक्टर्स होते हैं जैसे और जगह से कंपटीशन आना, हाई फ्यूल कॉस्ट होना, लेकिन इसमें बहुत सारे दूसरे फैक्टर्स भी हैं जैसे करप्शन होना, उसके बाद सेफ्टी वगैरह पे ध्यान ना देना, बहुत सारी कंप्लेंट्स आना, बहुत सारी अलग-अलग संस्थाओं के स्क्रूटिनी में आ जाना, उसकी वजह से भी इनकी जो इकोनॉमिक स्टेट है वो बहुत ज्यादा खराब चल रही है। इनफैक्ट अगर सेफ्टी की बात करें, 2020 में यूरोपियन यूनियन के द्वारा बैन कर दिया गया था पीआईए को from flying to its member states due to safety concerns. उस बैन को ऑलमोस्ट दो साल के बाद हटाया गया था, लेकिन आज भी जो पीआईए है उसके ऊपर सख्त स्क्रूटिनी रखी जाती है इन द यूरोपियन यूनियन। यहां तक भी कहा जाता है कि पीआईए में काम करने वाला जो स्टाफ है वो हाईली अनक्वालिफाइड है, क्योंकि उसमें कहा जाता है कि बहुत ज्यादा पॉलिटिकल इंटरफेरेंस देखने को मिलती है, जिसके चलते अनक्वालिफाइड स्टाफ का अपॉइंटमेंट देखने को मिल जाता है। इसका बल्कि एक पुख्ता सबूत भी है जो कि आज से लगभग दो साल पहले अगेन 2020 में Pakistan में जो पायलट लाइसेंसिंग स्कैंडल था वो सामने आया था। बताया गया था कि बहुत सारे जो पायलट्स हैं उनको फेक लाइसेंसेस इशू किए गए हैं। They were suspected of having paid someone else to take their certification examination on their behalf, जिसके बाद बल्कि Pakistan को शर्मिंदा होते हुए बहुत सारे पायलट्स के जो बोगस और फेक लाइसेंसेस थे उनको कैंसिल भी करना पड़ा था। बल्कि उसी साल की बात है, Pakistani International Airlines का एक डोमेस्टिक फ्लाइट था जिसमें अनफॉर्चुनेटली एक क्रैश देखने को मिला था, जिसमें नब्बे से भी ज्यादा लोगों ने अपनी जान गंवाई थी। एक छोटी सी फ्लाइट थी कराची से लाहौर की और उसके बीच में हमें ये वाला इंसिडेंट देखने को मिला था। इनकी सर्विस को लेकर भी बहुत सारे सवाल कई बार उठाए जा चुके हैं। इवन इनका जो इंश्योरेंस ब्रोकर है जिसका नाम है एलियाना, उन्होंने भी टर्मिनेशन नोटिस इशू कर दिया है। They have also demanded the overdue payments and ये अनाउंस किया है कि अगर आपने पैसा नहीं दिया तो उस केस में हम लोग इंश्योरेंस को आगे कंटिन्यू नहीं करेंगे। और ये गाइडलाइंस होती हैं कि अगर आप इंश्योरेंस को कंटिन्यू नहीं करेंगे तो उस केस में फ्लाइट ऑपरेशंस को बंद किया जाता है।
यहाँ तक कि जो इवन IATA है, जो इंटरनेशनल एयरलाइन ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन है, उसकी मेंबरशिप भी Pakistan की खतरे में है, बिकॉज IATA को भी Pakistan काफी भारी मात्रा में पैसा ओ करता है और वहां पर भी Pakistan ने कभी भी पैसा जो है वो टाइमली नहीं दिया है। इनफैक्ट जस्ट रिसेंटली इनका एक पेमेंट था जो कि 2.8 मिलियन यूएस डॉलर्स का था, जो कि इन्होंने 21 जून को करना था, लेकिन इन्होंने जैसे तैसे उस पेमेंट को 23 जून को किया है। तो कोई भी आप पहलू देख लीजिए, Pakistan का जो PIA एयरलाइन है वो किसी भी पहलू पे सही से काम नहीं कर पा रहा है, फिर भले उनकी सर्विस हो, फिर भले उनकी इकोनॉमिक्स हो, इवन पॉलिटिकल इंटरफेरेंस और इवन अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी इनका जो लेवल है, इनका जो ब्रांड है वो बहुत ज्यादा गिरा हुआ है। Pakistan इस चीज से उभरने के लिए कर क्या रहा है? सो Pakistan ने क्या किया है, दे हैव सेड कि हम लोग हमारी जो एयरक्राफ्ट्स का फ्लीट है उसको बढ़ाने वाले हैं। करंटली 27 है, हम लोग उसको 49 करने वाले हैं और उनको लगता है कि ऐसा करने से उनका जो एयरलाइन है वो इस संकट से बाहर आ जाएगा। ये वाला फैसला भी आज से 4-5 दिन पहले लिया गया था। आप यहाँ पे देख पाएंगे, Pakistan government forms high level committee to restructure and revive the Pakistan International Airlines. ये वाली खबर अगेन जानी मानी मैगजीन आउटलुक के द्वारा कवर करी गई है। सो ऑब्वियसली जो भी ये करेंगे, इनका जो मेन एजेंडा रहने वाला है वो अल्टीमेटली यही होगा कि अगेन किसी और कंट्री से लोन लेकर या फिर IMF से जो आया हुआ पैसा है उसका इस्तेमाल करते हुए अपनी इस एयरलाइन को रिवाइव करेंगे, बिकॉज अदरवाइज इनके जो एयरलाइंस के हालात हैं वो इतने अच्छे नहीं लग रहे हैं कि ये एयरलाइंस को अपनी सर्विस के बेसिस पे रिवाइव कर सकें। बाकी दोस्तों आपकी क्या राय है हमें डेफिनेटली बताइए कमेंट सेक्शन में। जाने से पहले एक बार बताना चाहूंगा दोस्तों, सेपरेटली ज्योग्राफी ऑप्शनल के बैच में एनरोल कर सकते हैं in only and only 8000 rupees, और हिंदी बैच भी शुरू होने वाला है, बोध बैच जो कि 15 जुलाई से शुरू होने वाला है। You can enroll in this using the coupon code ANIUPSC. Thank you so much for listening. Stay tuned.